हेलो दोस्तों, welcome to our channel Technical Centre. आज हम एक बहुत बड़े अपडेट लेके आए हैं। जैसा कि मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि भारतीय रिजर्व बैंक में जेई की बहाली निकाली गई है, जिसमें सिविल और इलेक्ट्रिकल की सीटें थी, जिसका शॉर्ट नोटिफिकेशन जो आया था, मैंने उसी दिन उस पर एक वीडियो बनाया था। मैंने आपको बताया था कि इसका जैसे डिटेल नोटिफिकेशन आएगा, मैं डिटेल नोटिफिकेशन साथ आपके साथ एक वीडियो लेकर आऊँगा और मैं इसमें इस वीडियो में मैं ये भी बताऊँगा कि इस फॉर्म को आप कैसे कैसे अप्लाई कर सकते हैं। मैं पूरे बातें स्टेप टू स्टेप बताऊँ कि आप स्टेप टू स्टेप कैसे फॉर्म आपको अप्लाई कर सकते हैं और आप इसका फुल नोटिफिकेशन कहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं और इसके लिए क्या क्या एलिजिबिलिटी रखा गया, क्योंकि शॉर्ट नोटिफिकेशन में एलिजिबिलिटी की बात वहाँ पर नहीं की गई थी, सिर्फ वहाँ पर पोस्ट बता दिया गया था कि हाँ 48 सीटें हैं सिविल के लिए और इलेक्ट्रिकल के लिए मिलाकर, ठीक है ना। मैं यहाँ पर हर एक कैटेगरीज वाइज कितनी सीटें निकाली गई हैं पूरा डिटेल नोटिफिकेशन मैं इसमें करूँगा, यानी मैं इसमें पूरा डिटेल डिस्कशन करूँगा कि आरबीआई में जो जेई की बहाली निकाली गई है उसमें ये कितने सीटें हैं और उसका फॉर्म आप कैसे भर सकते हैं। तो चलिए हम शुरू करते हैं, इसलिए वीडियो को आप बिल्कुल भी स्किप ना करें, क्योंकि आप अगर वीडियो को स्किप करेंगे तो हो सकता है कि आपसे कोई जानकारी छूट जाए। उससे पहले अगर आप अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि जैसे मैं कोई जॉब का अपडेट लेकर आऊँ, अपडेट सबसे पहले आप तक पहुँच जाए। ठीक है, चलिए हम लोग देखते हैं। देखिए आरबीआई का जो ऑफिशियल वेबसाइट है, मैं भी अभी अभी आरबीआई के ऑफिशियल वेबसाइट पर आया हुआ हूँ। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर इन्होंने जो डिटेल नोटिफिकेशन है देखिए उसको यहाँ पर उन्होंने रिलीज कर दिया। ठीक है, तो मैं सारी बातें अपने डिटेल नोटिफिकेशन से रिलेटेड बता देता हूँ, इसका एग्जाम कैसे होगा, इसका एग्जाम कैसे होगा, इसका सिलेक्शन कैसे होगा, सारी बातें मैं करूँगा। फिर मैं आपको बताऊँगा कि इसका फॉर्म आप कैसे कैसे भर सकते हैं। मैं इसमें सारी बातें करने वाला हूँ। ठीक है, चलिए देखिए, यहाँ देखिए आपको पता था कि इसका फॉर्म जो है वो दो तारीख से भराना स्टार्ट होगा, दो से लेकर पंद्रह तक, यानी दो मार्च, दो फरवरी से लेकर पंद्रह फरवरी तक। यहाँ पर ठीक है, यहाँ उन्होंने डेट मेंशन कर दिया है, वेबसाइट लिंक ओपन दो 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 हज़ार इक्कीस टू पंद्रह दो दो हज़ार इक्कीस। ठीक है, अब देखिए payment of examination fee online, ठीक है ना, आप पेमेंट को भी, आपको पेमेंट जो दो से लेकर पंद्रह के बीच में ही करना होगा, ठीक है ना। और टेंटेटिव डेट ऑफ एग्जामिनेशन का है आठ मार्च दो हज़ार इक्कीस, ठीक है, यानी कि आपका जो एग्जाम होगा उसका एक टेंटेटिव डेट दे दिया गया कि आठ मार्च को इसका एग्जाम होगा। मैंने इसके बारे में पहले भी डिस्कशन किया था। अब यहाँ देखिए, यहाँ पर कितने सीटें हैं आप देख सकते हैं। यहाँ पर मैं आपको सीटें दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पर आप, यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर जो सीटें निकाली गई हैं वो जोन वाइज निकाली गई, ठीक है, eastern zone, western zone, north, south और सेंट्रल जोन, पांच तरह के जोने हैं, ठीक है ना। इलेक्ट्रिकल वाले के लिए भी है, सिविल वाले के लिए, दोनों के लिए पांच जोन में वैकेंसी को डिस्ट्रीब्यूट कर दिया गया, ठीक है ना। अब आपको ये देखना है कि, कि आप जो हैं, आपका जो स्टेट है वो किस जोन में आता है, ठीक है ना। आपका स्टेट जिस जोन में आएगा आपको उतने उतने ही वैकेंसी का जो वो बेनिफिट मिलेगा। आप यहाँ देखिए, अगर मैं बात करूँ सिविल में, ठीक है, जेई सिविल की अगर मैं बात करूँ तब यहाँ देखिए जेई सिविल में ईस्ट जोन में, ठीक है ना, ईस्ट जोन में आपका जो एसटी है उसका एक सीट है, ओबीसी का एक सीट है, जनरल का तीन सीट है, तो आपका ईस्ट जोन में टोटल पांच सीटें हैं, ठीक है। वैसे जैसे आप वेस्ट जोन में देखिएगा तो वेस्ट जोन में टोटल दस सीटें हैं, ठीक है। नॉर्थ जोन में देखिए तो नॉर्थ जोन में जो आपका टोटल सीट है वो आपका टोटल सीट पाँच है, ठीक है। आप यहाँ देख सकते हैं पांच सीटें हैं नॉर्थ जोन में।
साउथ जोन में आपका सिविल का तीन सीट है और सेंट्रल जोन में सिविल का एक सीट है, ठीक है। अब ये एक सीट किस कैटेगरी से आप यहाँ पर कैटेगरी को भी देख सकते हैं, ठीक है। चलिए अब मैं आगे बात करता हूँ, देखिए इलेक्ट्रिकल के लिए। हमें देखिए इलेक्ट्रिकल वालों के लिए, इलेक्ट्रिकल वालों के लिए सेम प्रोसेस यहाँ देखिए, eastern zone, western zone, north, south और सेंट्रल जोन, ठीक है ना। तो देखिए ईस्ट जोन में इलेक्ट्रिकल के लिए सात सीटें हैं, वेस्ट जोन में इलेक्ट्रिकल के लिए दस सीटें हैं, नॉर्थ जोन में इलेक्ट्रिकल के लिए पाँच सीटें हैं, साउथ जोन में इलेक्ट्रिकल के लिए दो सीटें हैं और सेंट्रल जोन में एक भी सीट नहीं है इलेक्ट्रिकल के लिए, ठीक है। चलिए अब देखिए यहाँ पर मैं आपको आगे बता देता हूँ उसमें कि अब इसका जो फॉर्म है, है ना, वो आपको कैसे कैसे भरना है, ठीक है। चलिए देखिए यहाँ पर मैं पहले और आगे कुछ डिस्कशन कर लेता हूँ, उसके मैं आपको एक एक चीज करके सारी बातें इसमें बता दूंगा, ठीक है। यहाँ देखिए आप जोन देखिए, ईस्ट जोन में कौन कौन से स्टेट आते हैं आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं। ईस्ट जोन में ये सारे स्टेट आते हैं, ठीक है ना। ईस्ट जोन में सारे स्टेट आते हैं, यानी कि आप, आप अगर इस स्टेट से बिलोंग कर रहे हैं तो आपको ईस्ट जोन वाले जितने भी सीट है उसी पर आपको बेनिफिट मिलेगा। मान लीजिए आप बिहार से हैं, ठीक है, फॉर एग्जाम्पल आप बिहार से हैं और आप फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं R R R B J का, तो आप देखिए बिहार चूंकि ईस्ट जोन में आता है, अगर आप सिविल से करना चाहते हैं, मान के चलते हैं आप सिविल से करना चाहते हैं और आप बिहार के स्टूडेंट हैं, तो ईस्ट जोन में आप आ गए, तो ईस्ट जोन में आपको कितने सीटें हैं आप देखिए ऊपर मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए आपको टोटल पाँच सीटें ही ईस्ट जोन में है, ठीक है ना। तो आप जिस जोन के हैं आपको उसी जोन का बेनिफिट मिलेगा, ठीक है। चलिए अब मैं आगे बढ़ देता हूँ, ठीक है। चलिए अब यहाँ देखिए नीचे देखिए यहाँ पर ये इंपॉर्टेंट बात यहाँ देखिए, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात अगर मैं करूं, देखिए यहाँ पर तो आपका जो एज है वो 20 से 30 साल तक होना चाहिए, ठीक है, 20 से 30 साल तक होना चाहिए। इसमें थोड़ा सा एज को बढ़ा दिया गया है, है ना। इसमें 18 साल वाले बच्चे अप्लाई नहीं कर सकते, जिनका एज 20 साल या 30 साल, मतलब 20 से लेकर 30 साल के बीच में वही अप्लाई कर सकते हैं। एक दो दो हज़ार इक्कीस तक आपका एज मांगा जा रहा है, ठीक है ना, एक फरवरी दो हज़ार इक्कीस तक मांगा जा रहा है, ठीक है। अगर एक फरवरी दो हज़ार इक्कीस तक आपका मिनिमम बीस साल या मैक्सिमम तीस साल होता है तभी आप इसको अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है ना। और अलग अलग जो कैटेगरी है उनके लिए अलग अलग एज रिलैक्सेशन भी यहाँ पर दिया गया, आप यहाँ पर देख सकते हैं। क्लियर है। चलिए अब मैं आगे बात कर लेता हूँ। अगर देखिए मैं इसे क्वालिफिकेशन की बात करूँ, ठीक है ना, क्वालिफिकेशन देखिए क्वालिफिकेशन भी आपका एक दो दो हज़ार इक्कीस तक आपका होना चाहिए, यानी कि ऐसा नहीं होना चाहिए आप अपीयरिंग कैंडिडेट हैं और अभी तक अगर आपका रिजल्ट नहीं आया है तो आप इस फॉर्म को अप्लाई नहीं कर सकते, क्योंकि उन्होंने साफ मेंशन किया कि एजुकेशनल क्वालिफिकेशन एज ऑन एक दो दो हज़ार इक्कीस, यानी एक फरवरी दो हज़ार इक्कीस तक आपका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन जो भी इन्होंने मांगा है वो आपका कंप्लीट हो जाना चाहिए, ठीक है। चलिए अब मैं सिविल की बात कर लेता हूँ, उसे क्या क्वालिफिकेशन। देखिए अगर मैं जेई सिविल की बात करूँ तो इसके लिए है minimum three year diploma in civil engineering from a recognise institute और यूनिवर्सिटी और बोर्ड, फिर सिक्सटी फाइव परसेंट मार्क्स, ठीक है, फॉर जनरल कैटेगरी और OBC category and fifty five percent marks for the Fifty five percent marks for the S C S T करने, ठीक है। आप बीटेक आपने डिप्लोमा किया है तो डिप्लोमा में आपका 65% मार्क्स होना चाहिए जनरल और ओबीसी वाले बच्चों का, और आप, अगर आप एस सी एस टी के बच्चे तो आपका 55% मिनिमम मार्क्स होना चाहिए, ठीक है। अगर आपने डिग्री किया है यानी आपने बीटेक किया है तब भी आप इस फॉर्म को भर सकते हैं, बीटेक इन यानी degree in civil engineering with 55% marks for S C S T, ठीक है, 55% marks for general and 45% marks for S C S T, ठीक है। उसके अलावा सेम आप यहाँ पर देखिए इलेक्ट्रिकल में भी है, अगर आपने डिप्लोमा किया है तब भी आप इस फॉर्म को भर सकते हैं, अगर आपने बीटेक किया है तब भी आप इस फॉर्म को भर सकते हैं, ठीक है। डिप्लोमा वाले के लिए वही, अगर आप जनरल ओबीसी से हैं तो 65% मार्क्स मिनिमम होना चाहिए, और एस सी एस टी वाले के लिए आपका fifty five percent marks minimum होना चाहिए डिप्लोमा वालों के लिए, ठीक है। और अगर आप बीटेक से अप्लाई करना चाहते हैं तो आप, अगर आप जनरल से हैं या ओबीसी से हैं तो आपका 55% मार्क्स होना चाहिए, और एस सी एस टी से है तो आपका 45% मार्क्स मिनिमम होना चाहिए, ठीक है। अब देखिए एक्सपीरियंस भी यहाँ मांगा गया है, ठीक है, यानी इसमें फ्रेशर अप्लाई नहीं कर सकते, इसमें एक्सपीरियंस वाले अप्लाई कर सकते हैं। देखिए एक्सपीरियंस मांगा गया है 1/2/2021, ठीक है ना, यानी 1/2/2021 तक आपका एक्सपीरियंस जो है वो कंप्लीट होना चाहिए, जितना भी उन्होंने एक्सपीरियंस मांगा है, ठीक है। देखिए क्या मांगा है, अगर आप डिप्लोमा पर अप्लाई कर रहे हैं, ठीक है ना, अगर आप डिप्लोमा पर अप्लाई कर रहे हैं इस फॉर्म को तो आपको कम से कम 2 साल का एक्सपीरियंस चाहिए, ठीक है ना। कितना साल का एक्सपीरियंस चाहिए, 2 साल का एक्सपीरियंस चाहिए, ठीक है। और अगर आप बीटेक पर अप्लाई करें तो आपको 1 साल का एक्सपीरियंस चाहिए, ठीक है ना। तो सेम इलेक्ट्रिकल वाले में भी अगर आप डिप्लोमा पर अप्लाई कर रहे हैं तो आपको 2 साल का एक्सपीरियंस चाहिए, और बीटेक पर अप्लाई करें तो 1 साल का एक्सपीरियंस चाहिए आपको, ठीक है। तभी आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। क्लियर है? चलिए अब मैं आगे बात कर लेता हूँ। अब देखिए इसका जो एग्जामिनेशन पैटर्न है वो क्या है, ठीक है ना। देखिए इसका जो एग्जामिनेशन पैटर्न है उसमें देखिए आपका टोटल जो है है ना 180 क्वेश्चन आपको पूछे जाएंगे। कितना क्वेश्चन पूछा जाएगा, 180 क्वेश्चन पूछा जाएगा, ठीक है ना। और आपको 180 क्वेश्चन में जो आपका मार्क्स होगा 300 नंबर का एग्जाम लिया जाएगा, ठीक है। 180 क्वेश्चन पूछा जाएगा और 300 नंबर का एग्जाम लिया जाएगा, जिसमें आपका इंग्लिश होगा, ठीक है ना, इंग्लिश का पेपर एक होगा आपका, उसके बाद आपका इंजीनियरिंग डिसिप्लिन, डिसिप्लिन पेपर 1 और इंजीनियरिंग डिसिप्लिन पेपर 2, यानी आपका जो आपका जो आप बीटेक से हैं या डिप्लोमा से हैं तो आपका, आपका जो अपना ब्रांच पेपर है उसका 2 पेपर लिया जाएगा, ठीक है, पेपर 1 और पेपर 2 लिया जाएगा, ठीक है। और आपका रीजनिंग का पेपर लिया जाएगा, यानी कि टोटल 4 सब्जेक्ट, यानी 4 क्या मैं बोलूँगा 2 ही सब्जेक्ट है, 3 सब्जेक्ट है आपके, बाकी पेपर आपके 4 रखे गए हैं। अगर मैं बात करूँ, देखिए इंग्लिश लैंग्वेज में आपका 50 क्वेश्चन पूछा जाएगा, 50 नंबर का होगा। आपका फर्स्ट जो पेपर होगा, आपका ब्रांच पेपर, वो उसमें 40 क्वेश्चन रहेंगे, 40 क्वेश्चन रहेंगे, 100 मार्क्स का रहेगा, यानी एक क्वेश्चन आपका 2.5 मार्क्स का हो गया। उसी तरह से आपका इंजीनियरिंग डिसिप्लिन जो 2 यानी पेपर 2 जो आपका होगा ब्रांच पेपर, उसमें भी आपका 40 क्वेश्चन रहेंगे, 100 मार्क्स के होंगे, और आपका जो रीजनिंग उसमें 50 क्वेश्चन 50 मार्क्स होंगे। तो इस तरह से आपका टोटल मार्क्स 300 मार्क्स हो गया और टोटल क्वेश्चन 180 हो गया, ठीक है। 180 क्वेश्चन 300 मार्क्स के लिए पूछे जाएंगे, ठीक है। और आपको जो है वो 150 मिनट दिया जाएगा, ठीक है। चलिए अब मैं आगे बढ़ लेता हूँ।
देखिए, ठीक है। अब देखिए उसके बाद क्या है आपका, यहाँ देखिए क्या लिखा हुआ है। अब देखिए जो भी बच्चे जो है वो ऑनलाइन एग्जाम में सिलेक्ट होंगे, ठीक है ना, जो भी बच्चे आप अगर रिटन एग्जाम क्वालिफाई करते हैं तो आपका एक लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी टेस्ट लिया जाएगा, ठीक है, एलपीटी टेस्ट लिया जाएगा, ठीक है ना, जिसमें आपको आप जिस भी जगह से बिलोंग करते हो वहाँ का लोकल लैंग्वेज आपको आना चाहिए। उसका आप देखा वो, वो, वो देखेंगे कि आपको लैंग्वेज अच्छे से बोलना पढ़ना लिखना आता है या नहीं आता। आप जिस भी स्टेट से हैं आपको वहाँ का लोकल लैंग्वेज आना चाहिए, ठीक है। अगर आप बिहार से हो तो आपको हिंदी अच्छा आना चाहिए, इंग्लिश अच्छा आना चाहिए, ठीक है। चलिए, तो मैंने यहाँ पर सारी बातें बता दी गई, ठीक है। देखिए यहाँ पर जो, जो आपका एग्जाम होगा उसमें आपका वन फोर्थ नेगेटिव भी रखा हुआ है, ठीक है ना, यानी आप, आपका जो नेगेटिव मार्किंग है वो भी वन फोर्थ का अकॉर्डिंग चलेगा, ठीक है। चलिए यहाँ तक मैंने आपको सारी बातें बता दी है, ठीक है। चलिए अब देखिए यहाँ पर अगर मैं बात करूँ, यहाँ पर आप देखिए यहाँ पर कि एग्जाम जो सेंटर है, ठीक है ना, एग्जाम सेंटर जो है वो आपका इंडिया में बहुत जगह बनाया जा सकता है, ठीक है ना। तो आपका जो एग्जामिनेशन सेंटर है आप यहाँ पर आप क्लिक करके बाद देख सकते हैं, ठीक है ना। आप यहाँ देखिए एन एक्स वन फोर, यहाँ पर आप एग्जामिनेशन सेंटर देख सकते हैं, लिस्ट ऑफ एग्जामिनेशन सेंटर जो एन एक्स वन फोर है जो लिखा हुआ है यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर आपको एक एन एक्स वन फोर लिखा हुआ दिख रहा है। आप इसको क्लिक करके अपने एग्जामिनेशन सेंटर देख सकते हैं कि जो आरबीआई एग्जाम लेगी वो कहाँ कहाँ सेंटर बनाएगी पूरे इंडिया में, ठीक है ना। चलिए अब मैं इसके बताया तो इसका फी कितना लगेगा, आपको पेमेंट करना होगा, ठीक है ना। तो देखिए मैं आपको पहले मैं आपको पे स्केल के बारे में बारे में बताया था, ठीक है ना। देखिए आप यहाँ पे पे स्केल अगर मैं बताऊं तो यानी कि पे स्केल जो आपका है वो आपका one twenty one thousand four hundred per month आपका स्टार्टिंग पे स्केल होगा, ठीक है ना। इसके अलावा आपका पे स्केल बढ़ते जाएगा, इसके अलावा आपको जो D A T A H R A है सब आपको मिलेगा, ठीक है। चलिए मैंने पे स्केल की बात इसमें कर दी है, आगे मैं बात कर लेता हूँ। चलिए अब यहाँ देखिए आप, ठीक है ना, तो आप यहाँ देखिए अगर मैं बात करूँ, यहाँ देखिए आपको अगर सिलेक्शन होता है तो आपको कौन कौन सी जगह पर जॉब मिल सकता है। देखिए अगर आप ईस्ट जोन में हैं तो आपको कोलकाता, भुवनेश्वर, गुवाहाटी, पटना, शिलोंग, अगर अगरतला, गैंगटॉक, आइजोल और इम्फाल, इन सब जगहों पर पोस्टिंग मिल सकता है। वेस्टर्न जोन वाले का आप नीचे पढ़ सकते हैं, नॉर्दर्न जोन वाले का भी पढ़ सकते हैं, यहाँ पर साउदर्न जोन वाले का भी पढ़ सकते हैं, सेंट्रल जोन वाले का भी पढ़ सकते हैं, ठीक है। मैं ये जो नोटिफिकेशन इसका पीडीएफ लिंक जो अपने डिस्क्रिप्शन डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, मैं वहाँ पर Telegram चैनल है, आप वहाँ से Telegram चैनल को ज्वाइन कर लें। मैं मैं वहाँ पर जो है इस पीडीएफ का लिंक जो है वहाँ पर प्रोवाइड कर दिया हूँ, आप वहाँ से जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही साथ जिसका जो अप्लाई लिंक होगा वो भी मैं जो अपना डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगा, आप वहाँ से अप्लाई लिंक पर क्लिक करके आराम से इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे मैं बात कर लेता हूँ। देखिए अगर मैं बात करूँ कि इसमें आपको पेमेंट करना देना तो आप यहाँ देखिए अगर आप एस सी एस टी के कैंडिडेट हैं तो आपको मात्र पचास रुपये पेमेंट करना है, ठीक है ना। अगर आप एस सी एस टी या P W H P W D के कैंडिडेट हैं तो आपको पचास रुपये पेमेंट करना है, और आप जनरल ओबीसी या, या ई डब्ल्यू एस के कैंडिडेट हैं तो आपको साढ़े चार सौ रुपये यानी फोर हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ आपको देना होगा इस फॉर्म को अप्लाई करने के लिए, ठीक है। चलिए मैंने सारी बातें इसमें बता दी हैं कि इसका फॉर्म में इसके क्या क्या क्वालिफिकेशन है, कितनी सीटें हैं, ठीक है, कितने कितने जगहों पर आपका सेंटर दिया जा सकता है, कहाँ कहाँ आप के लिए आप, आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं, आपको किस किस चीज़ का बेनिफिट मिलेगा। चलिए अब मैं यहाँ पर आपको दिखा दूँ इसका फॉर्म आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं। जैसे आप यहाँ पर ऊपर में आएंगे, मैं इसका लिंक आपको दे दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। आप जैसे यहाँ ऊपर में आएंगे आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिख रहा होगा, यहाँ देखिए एप्लीकेशन फॉर्म एक ऑप्शन आपको दिख रहा होगा, ठीक है। आपको इस एप्लीकेशन फॉर्म पर क्या करना है, क्लिक करना है, ठीक है। चलिए अब मैं यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्म पर जैसे मैं क्लिक करूंगा, चलिए देखिए इसका साइट खुल गया, ठीक है। और आप जैसे क्लिक करेंगे तो आपको एक यहाँ पर इंटरफेस दिख रहा होगा, click here for new registration, आपको यहाँ पर दिख रहा होगा click here for new registration, आपको इस पर क्लिक करना है, ठीक है। चलिए तो मैं यहाँ पर click here for new registration में क्लिक कर देता हूँ। देखिए इसका साइट खुल गया। अब यहाँ देखिए आपको इसमें आपको पांच स्टेप में टोटल फॉर्म भर, भरना है, ठीक है। एक बेसिक इन्फो है, सेकंड आपका फोटो सिग्नेचर अपलोड करना है, तीसरा में आपको डिटेल भरना है, चौथा में आप प्रीव्यू कर सकते हैं कि आपने सारा चीज़ सही भरा है या नहीं भरा है, और पांचवा में आपको पेमेंट करना है, ठीक है। तो चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ क्या क्या भरना है। देखिए सबसे पहले जो है, सबसे पहले आपको यहाँ पर आप देखिए आपको अपना नेम भरना है, फर्स्ट नेम, ठीक है। उसके आपको कंफर्म करना है अपना फर्स्ट नेम, आप सही से नाम भरेंगे दो नहीं, आपको अपना नाम नेम दो बार भरना है। फिर आपका अगर कोई मिडिल नेम है तो मिडिल नेम डालिए, ठीक है, कंफर्म कीजिए मिडिल नेम। फिर आपका लास्ट नेम जो आप नीचे देख सकते हैं यहाँ पर लास्ट नेम डालिए और कंफर्म कीजिए लास्ट नेम, ठीक है। उसका अपना फुल नेम एक बार डाल दीजिए, ठीक है। आपको यहाँ पर आपको अपना नाम पूरा डालना है, ठीक है, फुल नेम में। उसके आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है, ठीक है। मोबाइल नंबर ध्यान रखिएगा, मोबाइल नंबर आप वही दीजिएगा जो हमेशा यूज में हो, ठीक है, क्योंकि आपको सारे डिटेल और सारी इंफॉर्मेशन मोबाइल नंबर और आपके ईमेल आईडी पर आएंगे, ठीक है। तो आप मोबाइल नंबर यहाँ कब बिल्कुल सही से मोबाइल नंबर भरेंगे, कंफर्म करेंगे यहाँ पर मोबाइल नंबर आप लिख के। फिर से अगर आपके पास कोई अल्टरनेटिव मोबाइल नंबर है तो आप यहाँ पर डाल सकते हैं दूसरा मोबाइल नंबर, ताकि एक पर नहीं होगा तो दूसरे पर भी आपका काम चल सकता है। ईमेल आईडी आपको यहाँ डालना है, ठीक है। उसका कंफर्म करना है ईमेल आईडी, उसका आपको देखिए यहाँ पर सिक्योरिटी कोड दिख रहा है, आपको सिक्योरिटी कोड डालना है, ठीक है। क्लियर यहाँ तक। आप जैसे इसको करेंगे, आपको करने के बाद आपको यहाँ पर जो एक ऑप्शन दिख रहा होगा सेव एंड नेक्स्ट, आपको सेव एंड नेक्स्ट कर देना है। जैसे सेव एंड नेक्स्ट कीजिएगा आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है ना। उसके बाद आपको सेकंड स्टेप जो है वो फोटो सिग्नेचर अपलोड करना है, फोटो सिग्नेचर आपसे अपलोड हो जाएगा। फिर आपको थर्ड स्टेप में आप बढ़ेंगे तो आपको डिटेल अपना भरना होगा कि आप कहाँ से आप पास आउट है, कितना आपका मार्क्स है, है ना, पूरा डिटेल भरना होगा, एड्रेस क्या है, सारी चीज़ें आपको थर्ड वाले में भरने होंगे, ठीक है। फोर्थ वाले में आपको प्रीव्यू करना है कि आपने जो चीज़ भरे हैं वो सभी चीज़ सही है या नहीं है। और जब आप सब चीज़ आपका सही रहेगा तो फोर्थ वाले में जब आप नेक्स्ट करेंगे तो आपको पेमेंट का ऑप्शन मिल जाएगा, आप वहाँ पे पेमेंट कर देंगे और आपका जो है वो आपका सारा जो है वो चीज़ें वो कंप्लीट हो जाएगी। फिर आप आराम से इस फॉर्म का जो प्रिंट है वो अपने पास रख लेंगे और आप एग्जामिनेशन की तैयारी में लग जाएंगे, ठीक है। चलिए अब मैं आपको बता देता हूँ, देखिए अगर आप इस फॉर्म को मोबाइल से भर रहे हैं, ठीक है ना, बहुत इंपॉर्टेंट बात मैं बताने वाला हूँ। अगर आप इस फॉर्म को मोबाइल से भर रहे हैं तो आप मोबाइल से भरते समय आप मोबाइल को पोर्ट्रेट मोड में करके भरेंगे, यानी कि आप मोबाइल को इस टाइप से करके भरेंगे, ठीक है ना। आप मोबाइल को ऐसे करके नहीं भरेंगे, ऐसे करके आप नहीं भरेंगे, यानी कि आप इसको लैंडस्केप मोड में करेंगे करके भरेंगे, सॉरी, आप इसको लैंडस्केप, ये लैंडस्केप मोड है, आपको ऐसे करके फॉर्म भरना है। आप ऐसे जो है मोबाइल को आप वर्टिकल में करके नहीं भरेंगे, क्योंकि आप जैसे ही इसको पोर्ट्रेट मोड में करेंगे ये फॉर्म जो है वो अपने आप ही ब्लॉक हो जाएगा, ठीक है, या बंद हो जाएगा। आप देखिए।